अच्छा एक चीज़ और, आज 2 अक्टूबर है, ठीक है, तो गांधी जी को सभी लोग याद करेंगे। गांधी जी के बारे में आप जानते ही हो, 2 अक्टूबर 1869 को गांधी जी का जो है जन्म हुआ था पोरबंदर गुजरात के अंदर में। और मुझे मुझे लगता है मैं गांधी जी के बारे में बताने लगूँ तो घंटों तक बता सकता हूँ, लेकिन भाई उसने जो काम किया, ठीक है, उसकी कोई लिमिट ही नहीं है, ठीक है, अनलिमिटेड है, ठीक है, जितना नमन किया जाए कम है, और क्या पढ़ोगे। और गांधी जी के द्वारा तो जो मूवमेंट्स वगैरह है वो तो जब हिस्ट्री की चैप्टर सभी आएंगे ना तो भर भर के मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो याद रखना, गांधी जी भारत कब आए थे? 1914 में आए थे। आ, उन्होंने बहुत सारे आंदोलन किए, जैसे असहयोग आंदोलन किया उन्होंने, शुरुआत से बात करते हैं, चंपारण सत्याग्रह आंदोलन किया, खेड़ा किया, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक किया, ठीक है, ये सारे, इसके असहयोग आंदोलन किया, रॉलेट सत्याग्रह के लिए उन्होंने लड़ाइयाँ ली, रॉलेट एक्ट जब हुआ था तो उसमें उन्होंने अपनी उपाधि को कैसर हिंद को त्याग दिया था, ठीक है ना। उसके बाद फिर उनको जेल जाना पड़ा, आपको पता है, ठीक है ना। चौरी चौरा कांड हुआ था आपको 5 फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को, असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया, ठीक है ना। और चूंकि ये आंदोलन गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, छः सालों की सज़ा हो गई उसको। फिर भारतीय इतिहास के अंदर में जो मूवमेंट था वो दो तीन साल तक बहुत धीमा चला। फिर बड़ा जो शुरुआत होता है, एक बड़ा किक मिलता है वो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में, जब भारत में साइमन कमीशन आता है, तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को बम्बई में लैंड करता है, तो वहाँ पर इसका विरोध किया जाता है। लाला लाजपत राय इसी साइमन कमीशन के विरोध में लाठी खा के सर पे जो है उनकी जान चली जाती है, वो शहीद हो जाते हैं, ठीक है ना। इसके बाद फिर गांधी जी आ, किस तरह से आ, क्या कहते हैं कि पत्र लिखते हैं लॉर्ड इरविन को, है ना, और उन्होंने 12 मार्च 1930 का अल्टीमेटम देते हैं, 11 मार्च 1930 का, और वो नहीं मानते हैं तो वो पत्र में ये भी लिखते हैं कि 12 मार्च एक बड़ा आंदोलन शुरू करेंगे, और 12 मार्च 1930 से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है। कैसे 243 माइल की जो है दूरी तय करते हैं अठहत्तर अनुयायी मिल करके, और साबरमती से दांडी तक जाते हैं, और वहाँ पर नमक का जो पानी है, समुद्र का पानी, उसको उबाल करके नमक प्राप्त करते हैं। और नमक बनाना किसी के लिए जो है उस समय अलाउ नहीं था, क्योंकि एकल अधिकार था कि अंग्रेज जिसको अलाउ करेंगे अंग्रेजी फैक्ट्री को वही बनाएगी, तो अंग्रेज ही नमक बनाया करते थे, भारतीय कंपनियों को नहीं था अधिकार, तो इसके खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी गई 1930 में। उसके बाद वो 1930 से 32 तक पुरजोर चला। 32 के अंदर में आपको पता है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1930 से 31 के बीच में हुआ था, 1930 31 32 के बीच में हुआ था, ठीक है, तीन साल हुआ था। तो 1930 में कांग्रेस नहीं गया। 1931 में लॉर्ड इरविन और गांधी के बीच दिल्ली समझौता होता है, उन्नीस सौ इकतीस में समथिंग लाइक, है ना। तो 1931 में फिर गांधी जी जाते हैं सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, पूरी कांग्रेस जाती है। जैसे वो उधर गए, इधर जवाहरलाल नेहरू को अरेस्ट कर लिया जाता है, जो कांग्रेस के बड़े लीडर थे उसको अरेस्ट करके कांग्रेस को असंवैधानिक संस्था घोषित, मतलब इलीगल घोषित करके बैन कर दिया जाता है कांग्रेस को। गांधी जी वहां से आते हैं, ठगा हुआ महसूस करते हैं, दोबारा से जोर लगाते हैं बत्तीस से चौंतीस के बीच दूसरा फेज जो है चलता है सविनय अवज्ञा आंदोलन का, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिलती है। उसके अलावा बाद जो है कि फिर आपको पता है ऐसे ही सेकंड जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 के बीच में हुआ था। तो फिर 1945 से उनचालीस से 45 के बीच में क्या हाल हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर में आपको पता ही है। इंग्लैंड किस तरह से बर्बाद होने के कगार पर आ गया था। जर्मनी जो है कई महीनों तक जो है लगातार उसके जो जर्मनी के लड़ाकू विमान थे वो दिन रात, सुबह होता नहीं था कि रात होती नहीं थी कि बमबारी शुरू, चौबीसों घंटे बमबारी किया करते थे हिटलर, ठीक है। तो इससे काफ़ी जर्मनी बर्बाद होने लगा, ये इंग्लैंड बर्बाद होने लगा था, कमज़ोर होने लगा था, इंग्लैंड सिमट रहा था हर जगह से। तो यहाँ पर भी भारत में वो हार मान मान ही गया था समझ लो। और हमारा जो प्रयास था वो तो था ही, और सेकंड वर्ल्ड वॉर ने भी काफ़ी मदद किया इसमें। और फाइनली अंग्रेजों ने छोड़ के जाने का मन बनाया। और फिर 1942 में किस तरह से भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई, सारी चीज़ें जो है हुई है। धीरे धीरे जब जब क्लास में पढ़ेंगे ना तो विस्तार से इसको आपको बताएंगे। तो ये गांधी जी का जो रोल था ना, वहाँ से लेकर के जब वो भारत आए 1914 में, उसके बाद से लेकर के गांधी जी के मार्गदर्शन में ही पूरा देश, हालांकि बहुत सारे लोग थे लेकिन कहीं ना कहीं गांधीयन जो आइडियोलॉजी थी, विचारधारा थी, उसको ही पूरा देश माने। सबसे बड़ा सर्वमान्य नेता उस दिन भी और आज भी देश का जो मार्गदर्शन है उन्हीं के बताए रास्ते पर चल रहा है, उन्हीं की आइडियोलॉजी पर पूरा देश आज चल रहा है, ठीक है।